हेलो भाई, नमस्ते सभी को। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मेन मेन टॉपिक पे दो टॉपिक पे बात करूंगा SSC MTS 2023 के एग्जाम के लिए, ठीक है, जिनका एग्जाम जून में है और मई में है, उनके लिए भी ये टॉपिक इंपॉर्टेंट होने वाला है। ये है, बहुत सारे मेरे दोस्त हैं वो कमेंट कर रहे हैं, मतलब कमेंट नहीं, मुझे मैसेज कर रहे हैं पर्सनली कि जो बच्चों का एग्ज़ाम जून में हो रहा है उनको कंपेरेटिवली normalization कम तो नहीं मिलेगा जिनका एग्ज़ाम मई में हुआ है उनसे। और दूसरा, आपके करंट अफेयर जो जून में एग्ज़ाम है इनका, वो कितना पुराना पूछा जाएगा। फॉर एग्जांपल मई में हुआ है, मई वाले बच्चों ने किया होगा अप्रैल तक के मंथ का पूरा, ठीक है, क्योंकि स्टार्टिंग में ही मई में आपका एग्जाम शुरू हो गया था। अब आपका एग्जाम जून में हो रहा है, आपको इतना टाइम मिल गया है, ऐसा तो नहीं है आपको normalization थोड़ा कम मिले। सबसे पहले मैं बात करता हूँ आपका करंट अफेयर के बारे में। तो करंट अफेयर में बता दे रहा हूँ आपको, करंट अफेयर आपको लास्ट सिक्स मंथ का करके जाना है, जैसे कि मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताया था, लास्ट सिक्स मंथ का, यानी कि आपका जून में एग्जाम है, जून में एग्जाम है आपका तेरह जून से स्टार्ट है, आप जून का मत करिए तेरह पंद्रह दिन का, लेकिन मई तक का आप करके जाइए, बीस मई तक का मिनिमम आप करंट अफेयर करके जाइए, ठीक है। वहाँ से आपका इतना कर लोगे आप, और लास्ट सिक्स मंथ का तो कोई क्वेश्चन आपका छूटेगा नहीं। प्लस आपका जो स्पोर्ट्स हुआ, अवार्ड्स हुए, इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए, इंडिया में जो पहली बार चीज़ें वो हुई हैं, कुछ भी पहली बार हुआ हो वो हुए, ये ऐसी चीज़ें, कुछ ऐसी चीज़ें हैं। मैंने पिछली वीडियो में आपको वीडियो बना दी थी, वो टॉपिक्स भी दिखा दिए मैंने, जो भी पीडीएफ में मेरे टॉपिक्स थे वो सारे। ये तो बात रही इसकी कि आपको कितना पुराना पढ़ना है। और दूसरे टॉपिक पे आने से पहले, यानी कि आपके normalization में कम मार्क्स तो नहीं मिलेंगे, इस पे आने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, Oliveboard पे भाई वीकली CGL और CHSL के मॉक टेस्ट लाइव चल रहे हैं, ठीक है। अगर आपने CHSL या CGL का फॉर्म भी भरा है ना, तो भाई इसको मिस मत करना, मैं बता रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें all India level, all India का फ्री एग्जाम है, कोई भी अटैम्प्ट करता है इसमें, तो सारे जितने भी बेहतरीन बच्चे हैं वो कहीं भी मॉक लगा रहे हो, यहाँ पे ज़रूर मॉक लगाते हैं वीकली CHSL और CGL दोनों का, ठीक है। इसके बाद अगर आपको इसमें कोई भी Oliveboard पे कोई भी आपको कोर्स या फिर Test Series Purchase करनी, नॉर्मल जो डिस्काउंट मिलता है आपको, फॉर एग्जांपल अभी जो ऑफर चल रहा है उसमें मैक्सिमम डिस्काउंट मिल रहा है आपको, ठीक है, उससे भी फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मिल जाएगा आपको। आप ट्राई करके देख लेना, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं। कोड है मेरा, कोड ये डिस्प्ले पे आपको दिख रहा होगा, ये वाला कोड, और आपको नीचे लिंक है, डायरेक्ट उस पर भी जा सकते हो, वहाँ से आप परचेज करोगे तो फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मिल जाएगा। Normally thirty, twenty five to thirty percent मिलता है आपको, लेकिन थर्टी फाइव परसेंट मिल जाएगा मेरे लिंक से करोगे। बात करते हैं normalization की। normalization आपको कहीं ऐसा तो नहीं है आपके आपको दिन ज़्यादा मिलेंगे तो normalization कम मिलेगा। normalization की बात करूँ मैं तो देखो, स्टेट लेवल के एग्जाम्स होते हैं ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल यूपी स्टेट के एग्जाम्स होते हैं, उनमें क्या होता है ना भाई, जिनकी शिफ्ट पहले हुई है थोड़ी, और जिनकी शिफ्ट बाद में हुई है उनमें थोड़ा फ़र्क आ जाता है normalization का, क्योंकि उन बच्चों को ज़्यादा टाइम मिल जाता है जिनका एग्ज़ाम थोड़ा बाद में हुआ है, normalization का फ़र्क देखने को मिलता है, ऐसा होता है, ठीक है। लेकिन एसएससी के फील्ड में, एसएससी में क्या होता है, एसएससी का जो जो फॉर्मूला होता है उसी के बेस पे normalization होता है। कोई आपका आगे हो गया पीछे हो गया उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आपकी जिस जो शिफ्ट का लेवल रहा है, ठीक है, फॉर एग्जांपल आपको मई में जिन बच्चों का एग्ज़ाम हो चुका है, आपको थोड़ी सी टफ शिफ्ट में एग्ज़ाम पड़ा हो आपका, ठीक है, तो normalization ऑब्वियसली बात है थोड़ा ज़्यादा मिलेगा आपकी शिफ्ट वाले बच्चों को, ठीक है। बाकी शिफ्ट जो एवरेज शिफ्ट स्कोर हो रहा होगा उससे ज़्यादा आपको मिलेगा normalization, ठीक है, ये फ़ायदा होता है। अब जून में हो रहा है उनका, तो वो बेफिक्र होके जाएं, ये ना सोचें कि normalization में कम मार्क्स मिल जाएंगे या फिर ऐसा कुछ, ठीक है। दो चार बच्चों का आया था डाउट, इसीलिए मैं बता रहा हूँ ये चीज़। तो I hope आपका ये भी डाउट क्लियर हो गया होगा। बेसिक फॉर्मूले पे ही डिपेंड करता है वो, और इसके अलावा कुछ नहीं, ठीक है। तो और भी कोई अगर आपका डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। मैं अगली वीडियो में मिलता हूँ आपसे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।